फ्रेंड्स, Easy maths के आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप नए व्यूअर्स हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का घंटा जरूर दबाएं और वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। ओके फ्रेंड्स, या इस चैनल के माध्यम से हम बहुत सारे एडुकेशनल वीडियो लाते रहते हैं, तो इस चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, हम बात करते हैं वीडियो के कंटेंट की।
फ्रेंड्स, आज मैं आपको बात करने वाला हूं एसएससी के वैकेंसी के बारे में। ठीक है फ्रेंड्स, एसएससी में अभी जल्द ही वैकेंसी आई हुई है। 22/4/2019 को इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है और उसी दिन ही इसको ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए स्टार्ट कर दिया गया है। ठीक है, और 29 मई 2019 तक 5 बजे तक शाम का उतना तक फॉर्म भरा जाएगा। ठीक है, पे करने का है इसका 31/5/2019 है। लास्ट डेट पे फी चालान इसका डेट है 1/6/2019 तक का। ठीक है फ्रेंड्स, सीबीटी एग्ज़ाम डेट भी दिया गया है यहाँ 2/8/2019 से 6/9/2019 तक चलेगी। ठीक, एडमिट कार्ड अवेलेबल हो जाएगा जुलाई में। देखिए, इसमें 2 टीयर में एग्ज़ाम होगा, है ना। इस फर्स्ट ईयर 2/8/2019 से 6/8/2019 के बीच होगा और सेकेंड ईयर होगा 17/11/2019 को होगा। ठीक है, इस डेट्स को आप अच्छी तरह से चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आपको बाद में काम आए। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो सिर्फ जनरल की फ़ीस लगेगी, ST SC का फीस यहाँ, सॉरी जनरल और OBC की 100 रुपीज़ फीस लगेगी और ST SC और ऑल महिला कैंडिडेट्स के लिए यहाँ फीस नहीं लगेगी, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। आगे हम बात करते हैं, पोस्ट नेम है तो MTS है। ठीक है, अभी टोटल पोस्ट अभी बताया नहीं गया है, अभी जल्द ही SSC द्वारा डिक्लेयर किया जाएगा और लगभग लगभग 10,000 पोस्ट आने की प्रोबेबिलिटी है। ठीक है, 18 से 25 साल के कैंडिडेट एज ऑन 1/8/2019 के डेट पर जो 18 से 25 वर्ष के बीच आते हैं वो लोग इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। लेकिन इसमें एज में रिलैक्सेशन भी मिला है, तो इसके लिए आप निश्चित रहिए और उसके लिए ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाऊंगा कि उसमें एज में कितना रिलैक्सेशन मिलेगा। एलिजिबिलिटी की बात करें तो 10वीं पास है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसमें कुछ खास नहीं है। और देख लीजिए यहाँ state wise preference code detail है। ठीक है, और आगे हम बहुत सारी इसके इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन की बात करेंगे तो यहाँ देख सकते हैं ये। चलिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने बहुत सारे लिंक दे रखे हैं, ऑफिशियल नोटिफिकेशन, कैसे फॉर्म भरना है, इसका ऑफिशियल वेबसाइट क्या है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, आपका एप्लीकेशन स्टेटस क्या है, सारी चीज़ों की यहाँ मैंने लिंक दे रखी है। आप वहाँ जाकर सारी चीज़ों को एक बार डाउनलोड कर लें और ख़ुद से नोटिफिकेशन को रिलीज़ करें। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए मैं आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाता हूँ। ठीक है, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से आप सीधे जा सकते हैं। देखिए, जैसे लिंक ओपन करेंगे यहाँ रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ठीक है, न्यू यूजर के लिए रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, फिर उसके बाद फॉर्म को फिलअप करना पड़ेगा। ओके फ्रेंड्स, ठीक। नोटिफिकेशन की बात करें तो जैसे लिंक में जाएंगे वहाँ एक लिंक, सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, मैंने वहाँ एक लिंक दे रखा है, वहाँ से आप पूरा डाउनलोड कर लीजिए नोटिफिकेशन को। चूँकि मैंने पहले से ही इसको डाउनलोड कर रखा हूँ। चलिए सीधे बात करते हैं नोटिफिकेशन की। चूँकि मैं इस डेट पहले ही बता चुका हूँ कि जो इम्पोर्टेंट डेट है, और यहाँ TR 1 का यहाँ देखिए शेड्यूल दिया गया है और TR 2 का भी शेड्यूल दिया गया है, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको बतानी छूट गई है उसको मैं अभी बता रहा हूँ। ये सारी चीज़ों को आप पढ़ लीजिएगा, अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। देखिए यहाँ रिलैक्सेशन दिया गया है। The age limit for post as per the recruitment rules of various user departments are, ठीक, 18 से 25 ईयर्स कब किस डेट पे होना चाहिए, 1/8/2019 के। मतलब यहाँ लिख दिया है candidates born not before 2/8/94 and not later than 1/8/2001, ठीक है। तो इस बात को आप ध्यान रखें, आपका जन्म 2/8/1994 से पहले का नहीं होना चाहिए और 1/8/2001 के बाद का भी नहीं होना चाहिए। सेकेंड पारा में लिखा है यहाँ पे देखिए 28 से 27 वर्ष एज ऑन कब के किस डेट पे, 1/8/2019 की डेट पे। Candidates born not before 2/8/1992 and not later than 1/8/2001। मतलब यह है कि 1/8/2019 के डेट पर आपका एज 28 से 27 साल के बीच होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ 2/8/1992 से पहले का डेट नहीं होना चाहिए और 1/8/2001 के बाद का भी डेट नहीं होना चाहिए। और यहाँ देखिए परमिसेबल यहाँ रिलैक्सेशन दिया गया है, तो यहाँ आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। और यहाँ ST SC को 5 साल का रिलैक्सेशन है, OBC को 3 साल का है, PWD unreserved candidate मतलब जनरल कैंडिडेट को दिया गया है 10 साल का, PWD OBC candidate को 13 साल का और ex PWD ST SC candidate को 15 साल का दिया गया है। एक्स सर्विसमैन जो इससे रिलेटेड हैं ये देख लें, यहाँ इसको पढ़ लें, ठीक है। मैं यहाँ फिलहाल शॉर्ट में आपको जानकारी देने वाला हूँ और भी यहाँ बहुत सारी दी गई है रिलैक्सेशन, उसको भी आप पढ़ लें अगर इसको आप बिलोंग करते हैं तो। अगर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, आपका डिवोर्स हो गया है तो भी यहाँ आपको मिल सकता है। देखिए जैसे कि 12वें नंबर पर लिखा है, ठीक है। और किसी तरह का यहाँ और भी दिया गया है, candidates who had ordinary been domiciled in the state of Jammu Kashmir, अगर जम्मू कश्मीर के आप निवासी रहे हैं तो भी यहाँ आपको 5 साल का रिलैक्सेशन दिया जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स।
आगे चलते हैं फ्रेंड्स और देखते हैं आगे क्या क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं। ठीक है, मैं फ़िलहाल आपको थोड़े syllabus के बारे में बताने वाला हूँ कि एजुकेशनल qualification यहाँ देख लीजिए, इसमें बस यही लिखा है कि 10वीं पास होना चाहिए। अप्लाई वही SSC के वेबसाइट पर जाना है, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ से डायरेक्ट ऑनलाइन एप्लीकेशन पेज पे जा सकते हैं। ठीक है, फीस के रिगार्डिंग यहाँ जानकारी दी गई है, किसी तरह कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछें। ठीक, तो फ्रेंड्स ये इस पेज पे मैं पहुंच चुका हूं, 14 नंबर के पेज पे। यहाँ देखिए स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन दिया गया है। This examination will consist of a computer based examination paper 1 and descriptive paper 2। ठीक है, 2 टीयर में होगा, पेपर 1 और पेपर 2। ठीक है, डेट मैंने पहले ही बता दी कि देखिए पेपर 1 कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप से होगा। ठीक है, जैसे कि यहाँ लिखा है paper 1 will consist of objective type multiple choice question only. ठीक है, the questions will be set both in English and Hindi for part 2, 3 and 4। देखिए यहाँ जो syllabus प्रोवाइड कराया गया है, यहाँ आप देख पा रहे होंगे 1, 2, 3 और 4 पार्ट में क्वेश्चन पेपर डिवाइडेड है, जो कि हिंदी इंग्लिश में होगा, इंग्लिश सब्जेक्ट को छोड़कर। यहाँ नंबर भी डिसाइडेड किया गया है, टाइम भी डिसाइडेड है। ठीक है, ये टीयर 1 का है जो कि 2/8/2019 से 6/8/2019 के बीच इसका एग्जाम होना है और यह 1/4 निगेटिव मार्किंग है, इस बात को आप ध्यान रखें। ठीक है, यहाँ syllabus देख लीजिए, general English, general intelligence, reasoning, numerical ability और जनरल अवेयरनेस का इससे क्वेश्चन पूछा जाएगा। Number of question and maximum marks भी यहाँ दिया गया है, 25-25 नंबर के आएंगे जो कि 25-25 मार्क्स का होगा। ठीक है, कुल मिलाकर 100 नंबर का क्वेश्चन होगा, 100 और 100 क्वेश्चन रहेंगे, उसमें 1/4 निगेटिव मार्किंग रहेगा। अगर पेपर 2 की बात करें तो देखिए यह हम डिस्क्रिप्टिव लिखा हुआ है, टाइम ड्यूरेशन भी दिया है, मैक्सिमम मार्क्स 50 दिया गया है, सब्जेक्ट भी दिया गया है। ठीक है, यहाँ देखिए short easy letter in English और in Hindi language included in the 8th schedule of the constitution. जो संविधान के 8वीं अनुसूची के पास उन सूची के अनुसार जो लैंग्वेज डिसाइडेड है उसी के अकॉर्डिंग आपको लिखना होगा। ठीक है, यहाँ 50 मार्क्स का होगा, टाइम ड्यूरेशन दिया गया है और बहुत सारी यहाँ और चीज़ें दी गई है जिसको आपको पढ़ लेनी चाहिए। और जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन पेपर 1 और पेपर 2 के यहाँ डिटेल syllabus दिया गया है उसको भी एक बार आप रीड कर लें। अब इस नोटिफिकेशन पूरी तरह से आप डाउनलोड कर लें और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और जो भी अन्य नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स है उसके बारे में यहाँ जानकारी दी गई है।
तो फ्रेंड्स, इस फॉर्म को आप डेफिनेटली फिलअप कर दें, पहले रजिस्ट्रेशन करें उसके बाद फॉर्म को फिलअप करें। रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो आप इजीली पता चल जाएगा। पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे, इसमें आप चाहें तो मोबाइल से भी फॉर्म भर सकते हैं, बशर्ते आपके पास फोटोग्राफ, सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन होनी चाहिए। उसके थ्रू आप एप्लीकेशन का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, उसके बाद फॉर्म भर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स यह जानकारी कैसी लगी और कमेंट बॉक्स में कोई डाउट हो तो पूछें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, चैनल के साथ जुड़े रहें। Thank you.